अब अब बानिनी प्रिधान मंत्री जी हम सब को राष्ट्र को संबोधित करेंगे हमारे देश के पूर्व उपप्रधान मंत्री आदर डिये लाल कृष्ट्र अडवाने जी देश के ग्रह मंत्री मान्य स्री राजनाथ स्वीं जी मंत्री मंडल के मेरे अन्य सहियोगी गाण संसत के मेरे साथ ही पुलीस बलके सम्मानित अधिकारी गाण हौट स्प्रिंट इंसिडेंट के गवार है भीर सपूत यहां उपस्थित शहिदों के परिवार जन अन्य महानुभाव और मेरे प्यारे भाई और बेहनों हम सभी के जीवन में कुछ ख्षण ऐसे आते हैं जब आपको शौर्यों को नमन करना होता है हम गर्व से भरे होते हैं लेकिन साथ ही अपने भीतर संबेदना का एक जवार भी मैसूस करते हैं मेरे लिए यक्षण ऐसा ही है देश की सुरक्षा में समर्प्रीत प्रत्यक व्यक्ति को यहां उपस्तित सहिदों के परिवारों को मैं पुलिस मृती दिवस पर आदर पुर्वक नमन करता हूँ आज का ये दिन आप सभी की सेवा के साथ साथ आपके शावरिय और उच्च सरवच्च बलिद्यान को याद करने का है जो हमारी पुलिस और पैला मिलिटरी फोर्स की परिपाटी रही है पुलिस मृती दिवस उन सहसी पुलिस विरों की गाथा का भी स्मरण है जिनोंने लदा की बर्फिली चोटियों में प्रथम रक्षा पंक्ति का कार्य किया अपना जीवन देश के लिए समर्पित किया आज पुलिस बेडे से जुड़े उन हजारों सहीदों को याद करने का भी अवसर है जिनोंने आजादी से लेकर अब तक कर्तब्य पत्थ पर चलते हुए अपना सर्वस्व अपना जवानी अपना जीवन नोचावर कर दिया ऐसे हर वीर विरांगना को मैं शत शत नमन करता हूँ हर सहीद के परिवार जिसमें से अनेक लोग यहां भी मौजूद है मैं आप सभी के सामने भी नतमस्तक हूँ जिनोंने अपने देश के लिए इतना बड़ा त्याग किया है साथियों यह मेरा सवभाग है कि मुझे राष्ट सेवा और समर्पन के अमर गाथा के प्रतीक राष्ट्य पुलिस ममोरियल को देश को समर्पित करने का अउसर मिला है इस मेमोरियल में बना सेंट्रल स्क्रप्चर हर पुलिस के सामर्थय शाओरिय और सेवा घबहाव का प्रतीक है शीला के नीचे का जल्प्रभा हमारे समाज में निरंत भरती सद्भावना का प्तीक है दे वाल अफ वेलर पर उन 34,844 पुलिस करियों के नाम है जिन्होंने देश के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग चुनोतियों से निपढ़ते हुए अपना सर्वोच बलिदान दिया मुझे विश्वास है कि इस मेमोरियल के नवनिर्मित मुझिम में रखी एक-एक वस्तु एक-एक समृति यहां आने वाले हर देशी वासी हमारे देश वासी को हमारे युवास सांथियों को हमारे देश के भविश्य हमारे बच्चों को अपनी पुलीस और पैरा मिल्टरी ववस्ता के गवरव शाली त्याहाज के बारे में प्रेरणा देगी जिस प्रकार आप सभी अपने करतब्र के पत पर दिन रात बिनारु के बिनाथु के अटल रहते हैं हर मौसम में, सर्दी में, गर्मी में, बारिष में, बर्प में, हर समय र्त्योहार पर शेवा के लिए तैनात रहते हैं कुछ यही भावना इस मेमोरियल को देखते भर से ही आपने भीतर जलकती है साथियों ये आप सभी की सजक्ता का ही परणाम है कि देश को अशांत करने वाले तत्यों को निराशा हाथ लगती है देश में डर और असुरक्षा का माहोल पैदा करने की अनेग साजिसों को आपने नाकाम किया है ऐसी साजी से जिनकी जानकारी भी बाहर नहीं आ पाती ऐसी दिलेरी जिस पर सार्वजनिक तौर पर कभी आपको प्रशमसा तक नहीं मिलती शान्ती से गुजरने वाला देश का प्रतेकपल देश वाच्यों का प्रतेकपल आपके इसी करतब्य भाव सेवा भाव से ही संभव है साथियों आज का दिन जम्मू कश्मीर में शान्ति और व्यवस्था कायम करने के लिए आतंग से निपटने वाले हर जवान को याद करने का भी है देश के नक्सल प्रभाविजिलों में जो जवान अभी ड्यूटी पर तैनाथ है उनसे भी हमें यही कहूंगा कि आप बहतरीन काम कर रहे हैं और स्थान्ति स्थापना की दिशा में आप तेजी से आगे बढ़ रहे हैं अगर आज नक्सल प्रभाविजिलों की संक्या कम हो रही है उन इलाकों के जादा नवजवान मुख्य धाना से जुड़ रहे हैं तो इसमें आपके प्रयासों भी बहुत बड़ी भूमिका है नौर्थ इसमें डटे हमारे साथियों का शौरिय और बलिदान भी अब शान्ति के रूप में हम अनुभव कर रहे हैं शान्ति और समरुद्धि का प्रतिक बन रहे हमारे उत्वर पूर्व के विकास में आपका भी योगदान है साथियों आज का ये दिन देश में आपदा प्रबंधन में जुटे किसी प्राकृतिक संकड के समय या हाथसे के समय राहत के काम में जुटने वाले उन जवानों को भी याद करने का है जिनकी सेवा की बहुत चर्चा नहीं की जाती है मैं आज देश मांचों कहना चाहता हूँ पिछले कुछ वर्षों से कहीं पर भी प्राकृतिक आत्ता होती है तो आपने देखा होगा NDRF लिखे हुए या SDRF लिखे हुए जवानों को युनिफॉर्म में राद दिन महा कड़ी महनत करके लोगों की जान बचाते हुए आपने देखा होगा लेकिन देख को पता नहीं है ये वो ही खाकी वर्दी वाले मेरे पुलीस के जवाज है देख उनके साहच को उनके समर्पन को उनकी सेवा को कभी न भूले बहुतों कोते पता तक नहीं होता कि कोई इमारत गिरने पर नाव हाथ सा होने पर आग लगने पर रेल के अंदर हाथ से होने पर राहत के काम की कमान संबालने वाले लोग कौन है देश के हर राज्य में हर पुलिस टेशन हर पुलिस चौकी में तायनात रास की हर संपदा की सुरक्षा में जूटे साथियों को राहत के काम में जूटे साथियों को आप सभी को मैं आज इस महत्वपन अवसर पर इस मुर्दी दिवस पर अंतह考न पुर्वक बहुत-बहुत बधाई देता है सांतियो यसमारक, सेवा और सोर्य का प्रतिक तो है साथ में यस सरकार की प्रतिवद्धता को भिदर साता है जिसका अधार, राष्ट्र रक्षा और राष्ट्र निर्मान से जुड़े हर भारतिय का सम्मान है आज मुझे राष्टिये पुलिस मेमोरियल पर गर्व है लेकिन कुछ समाल भी है आखिर इस मेमोरियल को अस्तित्व माने में आजादी के सत्तर वर्ष क्यों लग गए जिस होट स्प्रिंग इंसिडन के बाद पुलिस मुर्ति दिवस मनाया जाता है वो भी तो साट वर्ष पहले की घटना है फिर इतने वर्ष इंतजार क्यों साथियों देश के पुलिस बलको समर्पित ऐसे मेमोरियल का विचार पचीश-चब्वीस बर्ष पहले कौनदा था तब कि सरकार ने इसको मंजूरी भी दे दी थी लेकिन इसको जमीन पर उतारने के लिए पहला कदम अटल विहारी जी बाजपाईची के सरकार ने उठाया और दो हजार दो में ततकानिन गिरह मंत्री आदर्णी अडवानी जी ने इसका स्चिलान्याद भी किया था आज अडवानी जी यहां स्वयम उपस्तित है अपने उस सपने को साकार होते देखने के लिए वो गवरावनाईत होते होंगे वो भली भाती जानते हैं कि उनके द्वारा स्चिलान्याद के बाद किसी तरह इस मेमोरियल का काम आगे नहीं बढ़ पाया मैं मानता हूं कि कानूनों की वज़े से कुछ वर्ष काम रुका लेकिन पहले की सरकार की चाहोती उसने दिल से प्रैस किया होता तो ये मेमोरियल कई वर्ष पहले बन गया होता लेकिन पहले की सरकार ने अड़वानी जी द्वारा स्थापित पत्थर पर धूल जम ने दी 2014 में जब फिर एंडिय की सरकार बनी तो हमने बजेट आवंटन किया और आज इभंप्यस मारक देश को समर्पित की जा रही है शायद अच्छे काम करने के लिए इस्वन ने मुझे ही चुना है मुझे ही पसंद किया है यह हमारी सरकार के काम करने का तरीका है आज समय पर लक्षों को प्राप्त करने की कारिशन स्कुरती विख्सित की गई है आपको याद होगा यहीं दिल्ली में पिछले साल आम बेड कर इंटरनेशनल सेंटर का लोकारपन किया गया है इस सेंटर पर चर्चा भी 1992 के आस्पाथ शुरू हुई थी लेकिन दो दसक तक इसकी भी फाइल दबी रही इस सरकार के आने के बाद फाइल खोजी गई सेंटर का सिलान्यास हुआ और लोकारपन भी हो गया ऐसे ही बाबा साब आमबेड करके घर 26 अलिपूर रोड पर नेशनल मेंबोरियल बनाने का काम अटल जी के समय शुरू हुआ था उनकी सरकार के जाने के बाद इस प्रोजेक पर भी काम रुख गया हमारी सरकार आने के बाद सिलान्यास हुआ और इसी साल अप्रिल में उसका भी लोकारपन करने का सोभाग मिला मुझे खुशी है कि आज ये भव्यस्मारक दुनिया को प्रेरित कर रहे हैं साथियों कभी कभी तो बड़ा गंबीर सवाल मेरे मन में उठता है कि देश के लिए अपना सर्वस्वा समर्पित करने वालों वीर्ता और बलिदान देले वालों के प्रती पहले की सरकार की इतनी बेरुखी का कारण क्या था ये तो हमारी परंपरा हमारी संस्कृति का हिस्सा कभी नहीं रहा हम तो वो लोग हैं जिनोंने भूखे रहते हुए भी राश्ट की आन बान शान के लिए सब कुछ निशावर कर दिया मुझे गर्व है कि बिते चार वर्सों से हम फिर उस परंपरा को स्थापित करने में सफल हुए है जहां हर उस व्यक्ति का सम्मान सुनिश्चित हुआ है जिस ने राश्ट निर्मान में अपना योगदान दिया है और राश्ट निर्मान का प्रहरी है आज राश्टिय पुलिस मेमोरियल का रोकारपन इसी परंपरा को उसी परंपरा की एक कड़ी के रूप में है आज से ठीक दसवे दिन 31 अक्तुवर को मुझे गुजरात के केवडिया में सरदार बल्लबाई पटेल जी की एक गगन चुम्बी प्रतिमा का नावर करने का सौ प्रति किये गए योगदान का ये प्रतिमीम होगी साथियों मेरा मानना है कि इस मारक सिर्फ गुमने फिरने की स्थान भरना रहे बड़कि ऐसी एक ववस्ता के तौर पर विक्सित हो जहां से नई पीडी को हमारी परंपराओं देश के गरों का ज्यान मिले पुलिस के परं परंपरों की जानकारी मिले मेरा तो सुजाव होगा कि देश के लिए त्याग और टब करने वाले हमारे हर शहीत की प्रतिमाई उन स्कूलों में भी लगे जहां पड़े थे उन गावों में लगे जहां के वो रहने वाले थे जब हमारे वित्यार थी हमारे महावीरों की प्रतिमाओं को देखेंगे तो एक नई प्रेर्णा उन्हें प्राप्त होगी साथ क्यों हमें वो वातावन तयार करना चाहिए कि जब भी पुलिस का परामिल्टरी फोर्स का सेना का जवान कहीं से गुजरे तो सहज ही सम्मान का भाव जाग जाए ये पुलिस मेमोरियल शहीदों की प्रतिमाए उनकी गाथाएं हमें इसी दिशा में की और ले जाएगी आज इस अवसर पर मैं आपके बीच एक महत्वपून और एतिहासिक एलान भी करना चाहता हूँ साथियों देश में विप्रदा की स्थिती में किसी प्राकृतिक आपता की स्थिती में सबसे पहले हमारी पुलीस और पैरा मिल्टरी के जमान ही पहुँचते हैं इनके बिना नेशनल डिजांटस्टर रिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेप की कलपना भी नहीं की जा सकते हैं संकर के समय ये दूसरों का जीवन बचाने के लिए अपने जीवन को दाव पर लगा देते हैं लेकिन ये भी सच है कि उन विकट परिस्तियों में अक्सर इस बात पर ध्यान ही नहीं जाता स्थित्यां सामान्य होने के बाद तो अपने अपने थानों अपने अपनी बटालियन में वो वापिस लौट चले जाते हैं आप दा प्रबंधन में दूसरों का जीवन बचाने वाले ऐसे पराक्रमी सेवावरती वीरों के लिए आज मैं एक सम्मान का एलान कर रहा हूँ ये सम्मान भारत माता के वीर सपूत नेता जी सुभाद चंद्रबोज जी के नाम पर प्रती वर्ष 23 जन्वरी उनकी जन्मती थी पर गोशिद किया जाएगा और संभाव को संभाव बना देने वाले अंग्रेजों को भारत चोड़ने के लिए मजबूर करने में बड़ी भुमी का निभाने वाले हमारे सुभाद बावु का नाम इस सम्मान का और गोवरो बढ़ाएगा हम सभी के लिए ये भी गोवरों की बात है कि आज ही उनके द्वारा स्थापीत आजाद हिंद सरकार के 75 वर्ष पूरे हो रहे हैं भाई यो और मेहनों शौरिय पराक्रम और बलिदान की वैवोवसाली परमपरा शांदार अतीत के साथ ही वर्तमान और भविश की चुनोतियों पर भी आपका ध्यान दिलाना चाहता है आज तक्नीक ने जीवन को पूरी तरह से बदल दिया है जाहिर है इसका असर क्राइम के तौर तरीकों पर भी पड़ रहा है अपरादी टेक्नोलोजी को हत्यार बना रहे हैं अपफा और साइबर क्राइम एक बड़ी चुनोती के रुप में उभर रहा है ऐसे में दूसरी एजन्सियों के साथ बहतर तानमेल के अलावा पूलिस तंत्र को टेक्नोलोजी और इनोवेशन का समावेश अपने कामकाज में अधिक करना होगा साथ को इस दिशा में देश बर में अनेक सार्थक प्रयाद भी हो रहे हैं देश के अनेक राज्यों में सोचल मीडिया पर या फिर ऑनलाइन एफाईर जैसी सुविदा पूलिस दे रही है ट्राफिक समन्दी सिकायते भी सोचल मीडिया के माज़्यम से हैंडल हो रही है ये सरानिय कदब है इन कोहएं उस तर पर ले जाना है कि सामान्य सिकायतों के लिए छोटी छोटी वेरिफिकेशन के लिए किसी को ठाने तक आने की नौमत न पड़े साथियों आप सभी को ये भी जानकारी है कि पिछले वर्षी पुलिस सुधार की तरफ सरकार ने बड़ी पहल की थी MPF यहनि Modernization of Police Force Scheme के तहट करीब 25,000 करोड रुपी है 2019-2020 तक पुलिस इंस्पा सेक्टर टेक्नलोजी और टेनिंग पर खर्च किये जा रहे है इस योजना से आधुनिक हथियार पुलिस की मूमेंट टेजिस हो इसके लिए जरूरी समान और टेक्नलोजी Communication System का अधुनिकरण ऐसे अनेक कार्य किये जा रहे है इसके अलावा पुलिस टेशन को इंटिग्रेटेड कर National Database of Crime and Criminal Records बनाने की योजना पर भी काम चल रहा है इस डेटाबेज को नयाए प्रहाली के दूसरे समस्तानों जैसे जेल हो Forensic Lab हो या फिर नायाल हो इनके साथ जोडने का भी प्रयास किया जा रहा है सरकार का प्रयास है कि हमारी कानून व्यवस्ता और ट्राफिक की व्यवस्ता बहतर करने के लिए Smart Technology हर राज्य हर शहर तक पहुँचे लेकिन Technology मानिविय संबेदनाओं की भरपाई कभी नहीं कर सकती यही कारण है कि Police Force के हर सदस्य की भूमी काम बहुत महत्वपूर है आप समाज के सबसे कमजोड दबे कुचले पीडी सोशित का सबसे पहला Defense है पहले दोस्त है जिसको मुश्खिल परिस्तीतियों में सबसे पहले आपको याद किया जाता है लिहाजा आपकी भूमी का कानून काईदे को स्थापित करने की तो है सम्वेदना के साथ लोगों का दुख समझना उनके आशू पहुंचने की भी है ठाने में पहुंचे हर पीडी सोशित को एक गिलास ठंडा पानी पिलाने से दो बोल प्यार से बोलने से पुरीश और समाज का ये बंदन और मजबूत हो जाएगा जब बंदन मजबूत होगा तो सयोग और जन पागिदारी की वेवस्ता भी और मजबूत होगी इससे अपराद कम करने में आप सभी को समाज की तरफ से बहुत बड़ी मदद मिलेगी और ये मेरा पक्का बिश्वास है अन्त में एक बार फिर पुलिस बुर्ती दिवस पर इस आधुनिक राष्टिय पुलिस मेमोरियल के लिए आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता मैं राज्य के सभी मुख्यमंत्रियों से भी आगरह करूँगा कि वे भी एक विशेष कारकम बना करके यहां आए इन पुलिस कर्मियों को वो सरदान्जली दे और अपने राज्य के जो लोगों की सुची है उनका भी विशेष रुप से सम्मान करे जरूर यहां आए अधि विकारियों के साथ मिल करके वो अपनी योजना बनाएं आपकी सेवा और समर्पन को नमन करते हुए मैं मेरे इन पुलिस परिवारों को आने वाले त्योवारों की बहुत-बहुत शुप कामनाओं के साथ मैं अपनी बात समत्त करता हूँ आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद मानि प्रधानमंत्री महोदे ने राष्ट्रिय पुलिस समारक देश को समर्पित किया